हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा इंडिया के AstroSat के बारे में। अब देखिए दोस्तों, रिसेंटली ये न्यूज़ में भी रहा था और आज की वीडियो में हम लोग जिस वजह से वो न्यूज़ में रहा था इसको तो डिस्कस करेंगे ही, पर साथ में साथ ये भी देखेंगे कि आखिर ये क्या है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है और जो भी बातें हैं, जो भी आप कह सकते हैं एक्सपेक्ट है जो कि इस टॉपिक से रिलेटेड है और आप लोग के एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो सब कुछ मैं कवर करूँगा। आप लोग को दोस्तों क्या करना है, वीडियो को जो है पूरा देखना है, लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है और काफ़ी कुछ आप लोग को जानने को भी मिलेगा। कहीं पर कोई अगर आपका डाउट होता है तो वो आप मुझसे क्लियर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में अपने सभी डाउट्स को पूछ के। अब चलिए बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं इंडिया के AstroSat के बारे में। पर दोस्तों उससे पहले बता दूं कि इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही थी, काफ़ी सारे टॉपर्स हैं जो कि आप कह सकते हैं Unacademy से बिलोंग करते हैं। ओके, और यहाँ पे आप लोग मेंस का जो मेंटरशिप प्रोग्राम है इसमें भी एनरोल कर सकते हैं। प्राइजेस जो हैं दोस्तों वो 20% बढ़ जाएंगे। ओके, तो जब तक वो बढ़े हैं उससे पहले ही आप लोग जाइए और कोर्स वगैरह परचेज़ कीजिए। अगर आप लोग हमारा कोड यूज़ करेंगे that is study IAS, तो आप लोग को 10% का डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे CSE Assure है, इसका मतलब कि अगर आप लोग 2 साल या फिर उससे ज़्यादा का कोई भी Subscription लेते हैं तो आप लोग को मिलेगा CSE Assure। इसका मतलब Unacademy आपके साथ है जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता। और अगर आपको बेनिफिट चाहिए तो आप लोग हमारा जो कोड है STUDY IAS वो भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, 25 मई से नए बैचेस स्टार्ट हैं सभी अपकमिंग ईयर्स के लिए, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो जाके एनरोल कर सकते हैं। साथ ही डाउट सॉल्विंग सेशन है आप लोगों के लिए, 0% की ईएमआई भी दोस्तों अवेलेबल है आप सभी के लिए। और दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे 29 मई को रहने वाला है UPSC CSE GS का मेगा कॉम्बैक्ट, जहाँ पे आप एनरोल कर सकते हैं फ्री में, और एनरोल करते वक्त आप हमारा जो कोड है STUDY IAS का उसे यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, इंडिया का जो AstroSat है ये एक space telescope है जो कि विटनेस करेगा बर्थ ऑफ black hole की स्पेस के अंदर 500th time को। एक black hole दोस्तों एक ऐसी जगह होती है स्पेस के अंदर जहाँ पे जो gravity होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, इतनी स्ट्रांग होती है कि वहाँ से लाइट भी एस्केप नहीं कर सकती है। मतलब कि मैं बता दूं, black hole के अंदर, black hole नाम से पता चल रहा है ब्लैक है, पर black hole के अंदर जो लाइट है वो भी उसको क्रॉस नहीं कर सकती है। लाइट हर जगह जाती है दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन black hole के अंदर भी लाइट नहीं जा पाती, या फिर ये कहिए कि black hole के अंदर जो लाइट आती है वो उसे तुरंत एब्जॉर्ब कर देता है। ओके, तो इसलिए हम लोग को लाइट का पता ही नहीं लगता है black hole के अंदर। अब दोस्त देखिए दोस्तों, जैसे कि बताया मैंने आपको, black hole इस तरीके से रहता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग उसके अंदर gravity रहती है। पर अगर हम लोग नासा के हिसाब से बात करें तो जो gravity होती है दोस्तों black hole की, वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि कोई भी पार्टिकल, चाहे वो कोई भी मैटर हो, कितना ही छोटा क्यों ना हो, कितना ही बड़ा क्यों ना हो, वो उसको अपने अंदर बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं स्ट्रांगली अपनी तरफ खींच लेता है। और दोस्तों इसी वजह से बताया जाता है कि कोई स्टार जो है वो मर चुका है। ओके, अभी ये रीज़न हमें पता लगते हैं।
देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दूं कि पांच और ऐसे टेलीस्कोप हैं आप कह सकते हैं AstroSat के अंदर। पहला हो गया आपका large area x-ray proportional counter, फिर हो गया आपका सॉफ्ट एक्सरे टेलीस्कोप, फिर आपका है कैडियम जिंक टेलराइड इमेजर, फिर आपका स्कैनिंग स्काई मॉनिटर हो गया और ultra violet imaging imaging telescope जो है, ये सभी आप कह सकते हैं इसके अंदर रहने वाले हैं। और बता दूं पहली बात आपको कि ये इंडिया का first multi wavelength space observatory है AstroSat, वो हमें देखने को मिलेगी। और इसके अंदर इतने सारे टेलीस्कोप जो होंगे और इमेज बनाने वाले, इमेज लेने वाले, ये सब रहेंगे। अगर हम लोग AstroSat के बारे में बात करें दोस्तों, तो जैसा कि बताया मैंने कि पहला मल्टी वेवलेंथ space telescope है जिसके अंदर पांच आप कह सकते हैं अलग अलग डिफरेंट वेवलेंथ वाले जो टेलीस्कोप हैं ये काम करेंगे साइमल्टेनियसली। विजुअल वाले भी हो गए, नियर यूवी हो गए, far UV, soft x-ray, hard x-ray, ये सभी। जो दोस्तों ऑनबोर्ड AstroSat है वो 38 centimetre wide ultraviolet imaging telescope आप कह सकते हैं जो कि कैपेबल रहेगा कि कोई भी इमेज चाहे कितनी भी दूर हो या फिर कितनी भी आप कह सकते हैं नियर हमें देखने को मिले, अल्ट्रा वायलेट जो बैंड है वो आप कह सकते हैं उसका सही व्यू ले पाएंगे। AstroSat को दोस्तों मैं बता दूं आप लोग को लॉन्च करा गया था 28 सितंबर 2015 में बाय इसरो, आप कह सकते हैं हमारे नियर अर्थ इक्वेटरल ऑर्बिट पे। ओके, तो ये बात है जो कि आपको पता होनी चाहिए। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं कि काफ़ी सारे मल्टी इंस्टीट्यूट ने कोलैबोरेट करा था इस प्रोजेक्ट के लिए, जिसके अंदर आपके आई यू सी ए ए आता है, इसरो हो गया, Tata Institute of Fundamental Research Mumbai based, फिर आपकी Indian Institute of Astrophysics Bengaluru based और आपका फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी अहमदाबाद, इसके साथ साथ काफ़ी सारे और थे। मेन पर्पज़ दोस्तों ये था कि हम लोग यहाँ पे आप कह सकते हैं स्टडी कर सकते हैं गामा रे के ब्रेस्ट के बारे में, जी आर बी के बारे में। अगर हम लोग बात करें गामा रे के बर्स्ट के बारे में तो जी आर बी जो है वो काफ़ी इमेंसली एनर्जेटिक एक्सप्लोजन होता है जो कि हमें गैलेक्सी में देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा ब्राइटेस्ट रहता है और काफ़ी एनर्जेटिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इवेंट है जो कि आप कह सकते हैं हमारे यूनिवर्स में अकर होता है। जी आर बी जो है दोस्तों वो शाइन कर सकते हैं hundred of times brighter than कोई भी अगर सुपरनोवा होता है उससे ज़्यादा, और लगभग मिलियन ट्रिलियन टाइम्स हमारे सन के आप कह सकते हैं ब्राइटनेस से ज़्यादा हमें ये गामा रे का बर्स्ट देखने को मिलता है। अगर दोस्तों जी आर बी एरप्ट होता है तो आपको बता दूं कि जो ब्राइटेस्ट सोर्स रहता है कॉस्मिक गामा रे के फोटॉन्स का, वो आप कह सकते हैं ऑब्जर्वेबल रहता है यूनिवर्स के अंदर, मतलब कि हम लोग उसे ऑब्जर्व कर सकते हैं। देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोग को देखने को मिलेगा कि आखिर किस किस एरिया पे यहाँ पे जो ब्लैक होल का इंजन रहता है वो हमें देखने को मिलता है। अभी आपको बता दूं कि ब्लैक होल के इतने टाइम मतलब जो प्रॉम्प्ट एमिशन होता है इसके बाद हमें यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलती हैं, चाहे वो आपकी हाई एनर्जी गामा रेज होगी, एक्सरे हो गई, वो आपकी विजिबल लाइट भी हो सकती है, रेडियो हो गया, ये सब देखने को मिलता है। ओके, और उसके पहले दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे कोलाइडिंग सेल्स होते हैं जो कि एमिट करते हैं गामा रेज को। ओके, और इसके साथ साथ काफ़ी सारे फास्टर सेल होते हैं, स्लोवर सेल हो गए, और लो एनर्जी के यहाँ पे गामा रेज होती हैं जो कि बिल्कुल क्लोज रहती हैं ब्लैक होल के। ये सारी बातें हैं दोस्तों जो कि हमें पता लगती हैं। आई होप दोस्तों कि अब आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आई होंगी कि AstroSat कैसे काम करने वाला है, ब्लैक होल क्या है, जीआरबी क्या होता है। अगर अभी आपके कोई डाउट वगैरह हैं तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। Till then take care and have a nice day.